Jai Hind दोस्तों, मैं निर्भय आपका एक बार फिर से Tech Fully चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपनी C++ की लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि C++ के अंदर आपके स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर आखिर क्या होता है, किस प्रकार से आप उस ऑपरेटर को अपने प्रोग्राम में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि C++ के अंदर आखिर आपके मैनिपुलेटर क्या होते हैं और किस प्रकार से आप मैनिपुलेटर का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूंगा कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। तो दोस्तों, मैं इसे और बात ही कि आप वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सीधे शब्दों में बोले तो आपका मैनिपुलेटर डाटा को फॉर्मेट करने का काम आता है, जो कि आपका डिस्प्ले पर दिखाई देता है। इनमें से कुछ आपके manipulators है endl, end S, W S, set W, set precision, flush, ये कुछ आपके manipulators होते हैं। हालांकि manipulators काफ़ी ज़्यादा होते हैं और ये आपके ज़्यादातर आउटपुट स्ट्रीम से रिलेटेड होते हैं। ज़्यादातर आपके जो भी आपके manipulators होते हैं वो ओ एस स्ट्रीम, जो कि आपकी क्लास है आईओ स्ट्रीम header file के अंदर, उससे ही रिलेटेड होते हैं। कुछ मैनिपुलेटर आपके इनपुट में भी काम करते हैं। हालांकि manipulators के लिए एक अलग से header file प्रोवाइड की गई है C++ के अंदर, जिसका नाम iomanip है। iomanip का यूज करके आप manipulators जो कि आपके input output stream header file के अंदर नहीं है, उनको भी आप यूज कर सकते हैं। इनमें से बहुत सारे आपके manipulators होते हैं जिनकी लिस्ट मैं अभी आपके सामने प्रोवाइड कर दूंगा। इन manipulators को आप जब चाहें जहां चाहें इंसर्शन और एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर की मदद से अपने डाटा को फॉर्मेट करने के लिए यूज हो सकते हैं। यानी कि मैनिपुलेटर आपके कुछ इस प्रकार से डाटा को फॉर्मेट करते हैं जहां वो आपका इंसर्शन और एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर्स को भी यूज करते हैं। ठीक है, तो manipulators आखिर किस प्रकार से यूज होते हैं? जैसे कि अगर हम बात करते हैं एक मैनिपुलेटर की जिसका नाम है आपका endl। सो endl आपका एक इस प्रकार का मैनिपुलेटर है कि ये जो है आपका कंपाइलर को नेक्स्ट लाइन में ले जाता है, यानी कि नेक्स्ट लाइन फिल करने का काम आता है। अगर आप इस मैनिपुलेटर को थोड़ा कंपेयर करें तो आप ध्यान देंगे कि हमने सी में एक पढ़ा था escape sequence character. Escape sequence character में क्या था कि जब हम स्लैश के साथ एन लिखते थे तो वो हमारा न्यू लाइन में हमारे कंपाइलर को ले जाता था। तो उसी प्रकार से आप समझ सकते हैं कि अगर आपको C++ में न्यू लाइन में जाना है पर आपको एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर का यूज नहीं करना, यानी कि स्लैश एन का यूज नहीं करना है, तो आप endl का यूज करके यानी कि मैनिपुलेटर का यूज करके भी उस काम को कर सकते हैं। इसी प्रकार से एक आपको मैनिपुलेटर आता है, इसका नाम होता है सेट डब्ल्यू, और एक और आता है सेट प्रिसीशन, और साथ में फिल, और भी बहुत सारे manipulators आते हैं। अब हम बात करते हैं मैनिपुलेटर आपके कितने प्रकार के होते हैं। अब, अब आपको पता होना चाहिए कि मैनिपुलेटर आपका दो तरीके से यूज हो सकते हैं। एक तो है आपका विद आर्ग्यूमेंट, यानी कि एक ऐसे आपके manipulators जो आपके आर्ग्यूमेंट को भी रिसीव करते हैं, और आप समझिएगा दूसरा किस प्रकार का होगा। दूसरा होगा आपका विद आउट आर्ग्यूमेंट, यानी कि ऐसे मैनिपुलेटर जो आर्ग्यूमेंट रिसीव नहीं करते हैं। जैसे कि endl जो है वो आपका विदाउट आर्ग्यूमेंट है, इसमें आपको कोई भी आर्ग्यूमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ती है। साथ में एक और ऐसा ही मैनिपुलेटर जिसका नाम है एंड एस, इसमें भी आपको आर्ग्यूमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ती है। वहीं सेट डब्ल्यू में आपको आर्ग्यूमेंट देना है, सेट प्रिसीशन में आपको आर्ग्यूमेंट देना है। ऐसे बहुत सारे मैनिपुलेटर हैं जो आर्ग्यूमेंट भी रिसीव करते हैं। सो, अब आप समझ गए होंगे कि अगर आपको मैनिपुलेटर यूज कर रहे हैं तो आप यूज कर सकते हैं iomanip header file का भी। साथ में आईओस्ट्रीम header file के अंदर ही बहुत सारे आपके manipulators होते हैं।
अब एक एग्जाम्पल हम इस मैनिपुलेटर का समझ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं, ए नाम जिसका हम रख देते हैं। यहाँ पर हम उसकी कुछ भी वैल्यू ले लेते हैं, जैसे कि हमने ले लिया 564। सो हमारे पास एक वेरिएबल है जिसको हम प्रिंट करेंगे 564 को। प्रिंट करने को आपको पता है सी आउट आपको लिखना है और यहाँ पर सिंपल आपको ए जो कि आपका एक वेरिएबल है उसको प्रिंट कर देना है। अब क्योंकि हम यहाँ पर सी आउट आउटपुट ऑपरेटर से मैं अगर प्रिंट करता हूँ एक ही वैल्यू दो बार तो हमें इसमें लाइन मिलेगी या नहीं मिलेगी, यानी कि न्यू लाइन प्रिंट होगी या नहीं होगी। तो एक बार हम इसको रन करते हैं। रन करने के लिए आप अपने प्रोग्राम को कोई भी कंपाइलर का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जी प्लस प्लस का यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि मिन जी डब्ल्यू या फिर जी सी कंपाइलर का यूज़ कर रहा हूँ। सो यहाँ पर मैंने ये कंपाइल कर लिया है। कंपाइल करने के बाद जब इसे आउटपुट करता हूँ तो आप देखेंगे 564 564 दोनों के बीच में आपके पास कोई भी लाइन नहीं है। अब ऐसे में अगर आपको लाइन प्रिंट करानी है तो आपको मैनिपुलेटर का यूज़ करना होगा और इस मैनिपुलेटर का नाम है एंड एल। तो वापस जाते हैं हम यहाँ सी आउट पे और यहाँ पर एक बार और इंसर्शन ऑपरेटर का यूज़ करके यहाँ पर हम लिख देते हैं एंड एल। कंट्रोल एस से सेव करते हैं, दोबारा से कंपाइल करते हैं, देखते हैं इस बार आउटपुट क्या आएगा। कंपाइल किया दोबारा से, मैंने रन किया। अभी आप यहाँ देखेंगे 564 इंसर्ट हो गई लाइन और 564 दोबारा प्रिंट हुआ, यानी कि एंडल जो आपका मैनिपुलेटर है इसका काम है आपका एक लाइन को इंसर्ट कर देना, डिस्प्ले पे थोड़ा फॉर्मेटिंग कर देना। अगर हम यहाँ पर सेट डब्ल्यू एक और मैनिपुलेटर की बात करें तो उसे आप किस प्रकार से यूज कर सकते हैं वह आप देखिए। अगर मैं यहाँ पर सी आउट से पहले एक और इंसर्शन ऑपरेटर को इंसर्ट करा के मैं यहाँ लिख देता हूँ सेट डब्ल्यू। अब क्योंकि सेट डब्ल्यू आपका एक आर्ग्यूमेंट रिसीव करता है तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ उसके 5। सेट डब्ल्यू फाइव रिसीव करके क्या करेगा कि सेट डब्ल्यू यहाँ पर एक फील्ड की जो विड्थ है, जो आपके आउटपुट पे एक आउटपुट करने का जो विड्थ है उसको थोड़ा इंक्रीज कर देता है। यानी कि अब सपोज कीजिए आपने सेट डब्ल्यू पे दिया 5 स्पेस, तो एक फील्ड इस प्रकार से बनेगा, इसमें 1 2 3 4 5 5 बन गया। अब एक ही आपकी वैल्यू क्या है, एक ही आपकी वैल्यू है 5 6 4, तो ये राइट जस्टिफाइड होकर 1 2 छोड़ेगी और 5 6 4 कुछ इस प्रकार से प्रिंट कर देगी। तो ये काम होता है आपका सेट डब्ल्यू का। इसी प्रकार से एक और आता है आपका setfill. setfill क्या करता है, अगर setfill के अंदर कोई भी आर्ग्यूमेंट देते हैं, सेट फिल के अंदर आपने कुछ आर्ग्यूमेंट दिया, सपोज कीजिए एस्ट्रिक दे दिया, तो एस्ट्रिक यहाँ पर आ, फिल हो जाता है। तो इसी प्रकार से काम करता है। फिलहाल हम सेट डब्ल्यू को समझते हैं। तो अभी आप यहाँ देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने एक एरर आ रही है। वो एरर इसलिए आ रही है क्योंकि हमने यहाँ पर आयो मैंने जो कि हमारा एक header file है मैनिपुलेटर यूज करने का, वो हमने इंसर्ट नहीं किया है। तो उसे हम कर देते हैं एक बार इंक्लूड। तो ऊपर जाते हैं हम hash include iomanip, control S से हम सेव करते हैं। अभी हमारा सेट डब्ल्यू क्या है ये हमारे कंपाइलर को पता चल गया है। एक बार हम इसे दोबारा से कंपाइल करते हैं। कंपाइल करने के बाद मैं इसको रन करता हूं और आप यहाँ देखेंगे कि ऊपर वाला जो आपका 564 है, यानी कि ये वाला जो आपका 564 है, ये थोड़ा स्पेस लेकर आया है। तो यही काम होता है आपका सेट डब्ल्यू मैनिपुलेटर का। तो ऐसे ही बहुत सारे मैनिपुलेटर है, आप उनको चाहें तो यूज़ कर सकते हैं एक एक करके। मैंने जो आपके सामने लिस्ट शो की है उसको आप देखिएगा, उसको समझने के बाद उसे रन करने की कोशिश कीजिएगा। तो दोस्तों aaj ki is video me सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर इस चैनल पर नहीं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।